नमस्कार, जय श्री कृष्ण। मैं राकेश Shivani Astro चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि आपको विदित है कि मैंने ज्योतिष ज्ञान के नाम से एक सीरीज स्टार्ट करी है जिसमें बेसिक से लेके एडवांस तक ASTROLOGY पूरी पढ़ाई जाएगी। और अभी उस क्रम में दशा चल रही है, करीब करीब मेरे ख्याल से 50 से ऊपर पार्ट्स हो चुके हैं। अगर आपने ना देखे हों तो देख लीजिए, एक सीरियल क्रम बना रहेगा तो आपको याद करने में आसानी हो। तो दशा के बारे में मैं कुछ बता रहा था, तो आज वो दशा का ही चैप्टर मैं कंटिन्यू रखूंगा कि डिफरेंट ग्रहों की दशा कैसी जाती है और किस प्रकार के फल उसके अंदर मिलते हैं, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है और जिसके लिए जरूरी है ये ध्यान रखना कि दशा और अंतरदशा, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया हुआ था कि दशा अंतरदशा में दोनों में थोड़ा सा फर्क है कि महादशा जो है वो इंसान की प्रकृति को चेंज करती है और अंतरदशा इंसान को फल देती है। तो कैसे फल मिलेंगे आपको अंतरदशा में, वो मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा आज। पहला पॉइंट है, यदि किसी क्रूर ग्रह की महादशा हो। क्रूर ग्रह कौन से? क्रूर ग्रह जैसे शनि है, मंगल है, सूर्य है, अगर इनकी महादशा है, ये जब भी आपको पॉइंट लगाना है जब इनमें से किसी एक की महादशा चल रही हो, शनि, गुरु, सूर्य, राहु, केतु, जो भी क्रूर ग्रह हमारे हैं उनकी दश महादशा हो और उसमें किसी ऐसे ग्रह की अंतर्दशा हो, उसमें किसी ऐसे ग्रह की अंतर्दशा हो जो जन्म नक्षत्र से तीसरे, पांचवें और सातवें नक्षत्र का मालिक हो। क्या कहना चाहते हैं? ये कहना चाहते हैं कि मान लिया कि दशा है आपकी राहु की, शनि की, सूर्य की या मंगल की, क्रूर ग्रह की महादशा है, और ऐसे में जो ग्रह आपका अंतर्दशानाथ है वो आपका जो जन्म नक्षत्र है, आपका जो जन्म नक्षत्र है, जब पैदा हुए आप तो चंद्रमा जिस नक्षत्र में था तो वो आपका जन्म नक्षत्र है, तो जो आपका जन्म नक्षत्र है उससे तीसरे, पांचवें, सातवें नक्षत्र का मालिक अगर है वो, तो प्रॉब्लम होती है, पीड़ा होती है और आदमी दुखित रहता है। कैसे? जैसे मान लीजिए किसी व्यक्ति का जन्म रेवती नक्षत्र में हुआ है, तो रेवती, अश्वनी और भरणी, भरणी आपका तीसरा नक्षत्र हुआ, भरणी हमारा तीसरा नक्षत्र हुआ। फिर भरणी से काउंट कीजिए, रोहिणी आएगा, रोहिणी हमारा पांचवा नक्षत्र हुआ, फिर आद्रा हमारा सातवां नक्षत्र हुआ। तो आपने नक्षत्र की गिनती कर ली, नक्षत्र 27 नक्षत्र की गिनती आपको याद है, वो गिनती आपको बस वही पढ़नी है, खाली वो देख लेना है कि आपका जन्म नक्षत्र मान लिया रेवती है, तो आपने वहां से तीसरा नक्षत्र गिना रेवती से, तो वो तीसरा नक्षत्र गिन लिया, पांचवा गिन लिया और सातवां गिन लिया। अब क्या है कि उनका जो स्वामी है, उनका जो स्वामी है वो शुक्र है, तो शुक्र की दशा में प्रॉब्लम बहुत ज्यादा हो सकती है। तो आपको ये ध्यान रखना है, जैसे मैंने कि आपको बताया कि मान लीजिए किसी व्यक्ति का जन्म नक्षत्र रेवती है, तो रेवती, अश्वनी, भरणी, भरणी जो है वो आपका तीसरा नक्षत्र हुआ, रोहिणी आपका पांचवा नक्षत्र हुआ और आर्द्रा आपका सातवां नक्षत्र हुआ। भरणी का स्वामी शुक्र है, रोहिणी का चंद्रमा है, आर्द्रा का राहु है। ऐसे में किसी क्रूर ग्रह की महादशा हो और मान लीजिए शनि की महादशा है और उसमें शुक्र, चंद्र और राहु की अंतर्दशा आ जाए, जो तीसरे, पांचवें और सातवें नक्षत्र के स्वामी हैं, तो वो दशा आपको कष्टकारी होगी, शत्रु पीड़ा रहती है उसमें और बहुत प्रॉब्लम्स उस दशा के अंदर रहती हैं, काम बनते हुए काम बिगड़ जाते हैं। इसी प्रकार से दूसरा पॉइंट है कि किसी क्रूर ग्रह की दशा हो, दशा का यहाँ मतलब महादशा से है, किसी क्रूर ग्रह की दशा हो या अंतर्दशा भी आप इसको काउंट कर सकते हैं, प्रत्यंतर भी आप इसे काउंट कर सकते हैं। किसी क्रूर ग्रह की दशा हो और उसमें जन्म राशि के स्वामी की अंतर्दशा हो, किसी जैसे सूर्य, मंगल, शनि, राहु आदि की महादशा आपकी चल रही है और उसमें जन्म राशि के स्वामी की अंतर्दशा चल रही है। आपकी जन्म राशि तो आपको मालूम होगी, जिस राशि में आपका चंद्रमा बैठा है। चंद्रमा अगर आपका मिथुन राशि में है तो उसका स्वामी बुध हो गया, चंद्रमा आपका कर्क राशि में है तो उसका स्वामी चंद्रमा हो गया। तो आपको ये देखना है कि अगर किसी क्रूर ग्रह की दशा चल रही है, महादशा चल रही है और उसमें जन्म राशि के स्वामी की अंतर्दशा है या जन्म राशि से अष्टम राशि के स्वामी की दशा हो, तो चोर पीड़ा, शत्रु पीड़ा और दुख आदि कष्ट होते हैं। ये आपको ध्यान देना है क्रूर ग्रह की महादशा में। तो क्रूर ग्रह की महादशा में ये दो पॉइंट आपको बहुत ध्यान देने हैं कि जब भी किसी क्रूर ग्रह की महादशा चल रही हो तो आपको ये ध्यान रखना है कि उसमें ऐसे ग्रह की अंतर्दशा ना हो जो जन्म नक्षत्र से तीसरे, पांचवें, सातवें नक्षत्र का स्वामी हो, नंबर वन। नंबर टू, जो जन्म राशि से अष्टम राशि का स्वामी हो या जन्म राशि के स्वामी की अंतर्दशा हो क्रूर ग्रह की महादशा में, तब ये सब प्रॉब्लम्स उसके अंदर होती हैं। तो ये चीज हमें ध्यान रखने वाली हमारे लिए इसके अंदर बहुत जरूरी है। फिर इसमें पॉइंट आता है कि शनि की दशा, शनि की दशा यदि चौथी हो, बृहस्पति की दशा यदि छठी हो, मंगल और राहु की दशा यदि पांचवी हो, तो वो दशा खराब जाती है, कष्ट में जाती है। इसका क्या मतलब है? आपको जन्म के समय सूर्य की दशा मिली, आप जिसमें जन्म हुआ उस समय आपको सूर्य की दशा मिली, तो दूसरी दशा कौन सी हुई? चंद्र। तीसरी कौन सी हुई? मंगल। चौथी कौन सी हुई? राहु। तो शनि नहीं आया चौथी में, तो इसका मतलब ये दशा ठीक है। अगर आपके दशा गिनने से, दशा आपके गिनने से अगर वो शनि की दशा आती है, आपकी जन्म दशा, जिस समय आपका जन्म हुआ उस समय पैदा होने से आज की डेट में आपकी शनि की दशा आती है चौथी दशा, तो कष्टकारी होती है। बृहस्पति की दशा यदि छठी हो तो वो कष्टकारी होती है। मंगल और राहु की दशा यदि पांचवी हो तो वो भी बहुत कष्टकारी होती है। ये ध्यान रखना इसमें अत्यंत आवश्यक है कि शनि की दशा चौथी ना हो, बृहस्पति की दशा छठी ना हो और मंगल राहु की दशा पांचवी ना हो जन्म दशा से। और दूसरी चीज ये कि किसी भी राशि के अंतिम अंश पर कोई भी ग्रह स्थित हो तीसवें अंश पे, तो उसकी दशा भी बहुत प्रॉब्लमेटिक जाती है। अगर कोई ग्रह उनतीस डिग्री समथिंग मिनट का है तो उसकी दशा भी प्रॉब्लमेटिक बहुत जाती है अगर कोई ग्रह राशि अंत पे है। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब इसमें एक इंपॉर्टेंट पॉइंट और भी है कि शुक्र संबंधी एक विशिष्ट राजयोग है। यदि मीन, तुला, वृषभ राशि का शुक्र दशम या द्वादश भाव में स्थित हो, लगन मीन लगन हो, तुला लगन हो, वृषभ राशि का शुक्र द्वादश या दशम भाव में स्थित हो या एकादश में हो, किंतु किसी पाप ग्रह के साथ ना हो और अस्त ना हो, तो उस शुक्र की महादशा में जातक बहुत धनी बनता है, वैभव युक्त बनता है और स्वर्ण आदि से संपन्न होता है। यदि मीन, तुला, वृषभ राशि का शुक्र, यानी शुक्र मीन राशि में हो, तुला राशि में हो या वृषभ राशि में हो और दसवें या द्वादश भाव में स्थित हो या ग्यारहवें भाव में हो और किसी पाप ग्रह के साथ ना हो और ना ही अस्त हो, तो उस शुक्र की महादशा में जातक बहुत धनी बनता है, वैभव युक्त बनता है और संपन्न बनता है। यदि शुभ ग्रह नीच राशि में, शत्रु राशि में, छठे और बारहवें बैठा हो तो यह सब अशुभ फल दिखाता है। और अपनी नीच राशि में, शत्रु राशि में, छठे और बारहवें बैठा हो तो वह क्या फल दिखाएगा? अपनी दशा में अमोघ फल दिखाएगा। ये कहना ये चाहते हैं कि सपोज कीजिए कि छठे, आठवें, बारहवें भाव में जाने पे हर ग्रह के फलों में कमी आती है। तो यदि शुभ ग्रह बैठ गया छठे, आठवें, बारहवें भाव में जाके, छठे, आठवें या बारहवें भाव में जो शुभ ग्रह हमारे हैं, नैसर्गिक शुभ ग्रह हैं, जैसे गुरु है, शुक्र है, चंद्र है, बुध है, तो नैसर्गिक रूप से शुभ ग्रह यदि छठे, आठवें, बारहवें भाव में जाते हैं तो वो अशुभ फल दे, वो भी वहां पर उनकी शुभता खत्म हो जाएगी और वहां फल अच्छे आपको नहीं मिल पाएंगे क्योंकि वो छठे, आठवें, बारहवें भाव में चले गए। तो ये इन्होंने कहा है कि जब शुभ ग्रहों का अशुभता, शुभता खत्म हो जाती है तो अगर वहां अशुभ ग्रह बैठ गया छठे, आठवें, बारहवें में तो वो तो अमोघ दुख दिखलाएगा, वो और परेशान करेगा, जिससे छुटकारा पाना संभव नहीं है। तो ये भी ध्यान देना है कि आपके छठे, आठवें, बारहवें भाव में कौन से ग्रह बैठे हैं, शुभ ग्रह बैठे हैं या अशुभ ग्रह बैठे हैं। फिर लिखते हैं यदि किसी ग्रह की अंतर्दशा हो, यदि ऐसे ग्रह की अंतर्दशा हो जिस ग्रह की महादशा चल रही है उसका शत्रु हो। मान लिया किसी ग्रह की महादशा चल रही है, शनि की महादशा चल रही है, उसका शत्रु हो, ऐसे ग्रह की अंतर्दशा हो, मंगल की अंतर्दशा हो या सूर्य की अंतर्दशा हो उसके अंदर, तो वो शत्रु हो गया उसका। यदि ऐसे ग्रह की अंतर्दशा हो तो जिस ग्रह की महादशा चल रही है उसका शत्रु हो तो क्या होगा? स्थान भय होता है, नौकरी या मकान छूटता है। ये अंतर्दशा बहुत कष्टकारी होती है। इसमें चार पॉइंट हैं। एक पॉइंट तो ये है कि जिस ग्रह की महादशा चल रही है उसका शत्रु हो, नंबर दो शत्रु राशि में हो या उससे छठे हो, अंतर्दशानाथ महादशानाथ से छठे आठवें या बारहवें भाव में बैठा हो तो वह बहुत कष्टकारी होता है। नौकरी या मकान छूटने का भय होता है, अंतर्दशा बहुत कष्टकारी बीतती है और जातक के मित्र भी उसके शत्रु बन जाते हैं। तो ये ध्यान रखना जरूरी है कि आपकी महादशा और अंतर्दशा का एक्सिस क्या है। तो ये मैंने पॉइंट आपको बताया कि महादशा स्वामी से अंतर्दशा का स्वामी जो है वो छठा, आठवां या बारहवां नहीं होना चाहिए, किसी और स्थान पर होगा तो अच्छा होगा। यदि महादशा और अंतर्दशा का एक्सिस छह आठ या दो बारह का बनता है तो वह बहुत नुकसानदायक होता है और वो दशा बड़ी कष्टकारी जाती है। महादशानाथ जिस घर में बैठा हो उससे गिरने पर अंतर्दशानाथ जिस घर में बैठा है उसका फल करेगा। ये क्या बोलते हैं? ये कहते हैं कि यदि अंतर्दशानाथ महादशानाथ से नौवें भाव में बैठा है, यदि अंतर्दशानाथ महादशानाथ से नौवें भाव में बैठा है, आप देख लीजिए कि महादशानाथ आपको कहाँ बैठा है, या आप ऐसा कर सकते हैं कि महादशानाथ को लगन बना दीजिए और महादशानाथ को लगन बना के ये देखिए कि अंतर्दशानाथ किस भाव में बैठा है। और अंतर्दशानाथ अगर महा पांचवें भाव में बैठा है तो वो संतान वृद्धि करेगा, वो विवेक वृद्धि करेगा, बुद्धि की वृद्धि करेगा अगर पांचवें भाव में बैठा है। और अगर सातवें भाव में बैठा है तो वैवाहिक जीवन में वृद्धि करेगा, नौवें भाव में बैठा है तो भाग्य की वृद्धि करेगा। कहने का मतलब यह है कि महादशानाथ जिस घर में बैठा हो उससे गिनने पर अंतर्दशानाथ जिस घर में बैठा है वो उसका फल भी करेगा। ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। दो पॉइंट मैं आपको और बताना चाहता हूं आज ही क्लास खत्म होने से पहले, वो नोट कर लीजिए कि ये चेक करिए कि सबसे दुर्बल ग्रह कौन सा है। आपका शनि है या मांदी, गुलिक और मांदी जो होते हैं आपके वो है, राहु है, लग्न है, या लगन से बाईसवें दृष्टिकोण का स्वामी है, या अष्टमी से। ये ग्रह जिन नवांशों में हैं उन नवांशों के स्वामी उपयुक्त में से जो अधिक दुर्बल हों उसकी दशा मृत्यु कारक होती है। ये ध्यान रखना है कि सबसे पहले ये देखना है आपको सबसे दुर्बल कौन है। शनि है, मांदी है, राहु है, लगन से बाईसवें दृष्टिकोण का स्वामी है। लगन से बाईसवें दृष्टिकोण का स्वामी देखने के लिए आपको बहुत सिंपल है, आप डी थ्री चार्ट देखिए। डी थ्री चार्ट में आठवें भाव में जो राशि होती है वो लगन से बाईसवें दृष्टिकोण के स्वामी की राशि होती है। तो वो जिन नवांशों में है उन नवांशों के स्वामी उपयुक्त में से जो अधिक दुर्बल हो, जो दुर्बल होंगे उनकी दशा मृत्यु कारक होती है। और मृत्यु तब होती है जब शनि भी गोचरवश अनिष्ट में होता है।
यदि बृहस्पति जन्म राशि का स्वामी और जन्म लग्नेश तीनों जन्म लगन से केंद्र में हो तो जीवन के मध्यकाल में सुख प्राप्त होता है। ये बहुत अच्छी चीज है कि यदि बृहस्पति जन्म राशि का स्वामी, अगर आपकी जन्म राशि कोई भी है, मान लिया मिथुन है तो उसका स्वामी बुध हो गया, तो बृहस्पति, बुध और जन्म लग्नेश, आपका लग्नेश लगन का स्वामी, यदि तीनों केंद्र में है तो जीवन के मध्यकाल में आपको हमेशा सुख मिलेगा, उसमें कोई दो राय नहीं। तो आशा करता हूँ ये पॉइंट आपको कुछ अंतर्दशा के समझ में आए होंगे। समझ में आए तो कृपया लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। आगे अंतर्दशा के बारे में और अधिक बताऊंगा आपको मैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।